जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में और रुख करते हैं बिहार की तरफ। आज बिहार SSC ने एक ऐसे एग्जामिनेशन का रिजल्ट दिया जो कि 2019 में इसके नोटिफिकेशन निकाले गए और 2024 में अब इसका फाइनल रिजल्ट दिया जा रहा है। अभी भी इसमें एक प्रक्रिया बाकी है जो कि आपका मेडिकल वगैरह डॉक्यूमेंटेशन वगैरह होगा और फिर आपकी ज्वाइनिंग करा दी जाएगी। फिलहाल आपको ये फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार किया गया है आपके मेंस एग्जाम को लेकर, है ना। तो अब सवाल यह बनता है कि क्या बिहार SSC एक ऐसा आयोग है जो कि अपनी किसी भी परीक्षा को लेकर कम से कम दो साल से लेकर आठ साल या दस साल तक इंतज़ार छात्रों को करवा सकता है? ये सवाल बनता है और आपका भी सवाल यहाँ पर सरकार से करते हुए बनता है। हम लोगों ने कितनी बार आवाज़ उठाया कि बिहार SSC आयोग पर जो है सीबीआई जांच बैठाई जाए, पहली चीज़, क्योंकि यहाँ से निकलेगा मैटर कि किसने सीट बेचा है और किसने सीट बेचकर नौकरी दी है और कौन जो है यहाँ पर ज़मीन के बदले नौकरी लिया है या दिया है। तो ये जांच यहाँ पर अगर सीबीआई करती है तो दूध का दूध और पानी का पानी यहाँ से हो सकता है। ये एक हमारी राय है, क्योंकि क्या है कि हर एक बहाली को अगर देखा जाए लगभग लगभग है ना, हर एक बहाली को इस पर इस बहाली इस आयोग की तरफ से जो भी नोटिफिकेशन निकाले जाते हैं वो दो साल से कम से कम तो नहीं कम लगा है, है ना, लेकर आठ साल तक जो है आप लोगों का नियुक्ति का प्रक्रिया चलता है, दो साल से लेकर आठ साल तक के बीच। अब जो छात्र यहाँ पर इसका फॉर्म भर दिए तो क्या इसके इंतज़ार में बैठे रहेंगे? ये छात्र अगर यहाँ पर रिजल्ट आया है बारह सौ कुछ छात्रों का, अगर ये देखिएगा तो बारह सौ चौरानवे छात्रों का रिजल्ट आया है और एक हज़ार एक हज़ार उन्यासी छात्र पास हुए हैं, है ना। तो क्या ये एक हज़ार उन्यासी छात्र ज्वाइन कर पाएंगे? नहीं, ये बहुत सारे सीट खाली रह जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे छात्र होंगे जो कि कहीं ना कहीं ये जॉब नहीं लगा तो किसी दूसरी जॉब में घुस गए होंगे। जाहिर सी बात है कि और सरकार भी यही चाहती है कि सीट हम बेच दें, आयोग यही चाहती होगी ये सीट बेच दें। क्यों नहीं आखिर बिहार SSC पर जांच बैठ रहा है? आखिर ये आरोप प्रत्यारोप अगर आप पे लग रहा है छात्रों के द्वारा तो आपके ऊपर जांच क्यों नहीं बैठ रहा? अगर नीतीश कुमार जी की सरकार इतनी ही अच्छी है तो आखिर आठ आठ साल में रिजल्ट क्यों दिया जा रहा है? कहीं ना कहीं तो इसमें साग है यहाँ पर कि वैसे लोगों का जो कि यहाँ से नौकरी खरीद बिक्री कर रहे हैं। तो मुख्यमंत्री जी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा यहाँ पर इस वीडियो के माध्यम से कि इस आयोग पे जांच बैठाई जाए, क्योंकि इस आयोग ने बहुत सारे छात्रों का भविष्य खराब किया है। अब अंततः वैसे छात्र का रिजल्ट इसमें नहीं हुआ होगा जो पढ़ने वाला है। मैं आपको फिर से बता दूं, ये मोस्टली यहाँ पर रिजल्ट में सीट कहीं ना कहीं बिकाऊ होगा, बिक चुका होगा। पाँच साल कौन इंतज़ार करता है और किसको खबर पड़ेगा कि इसका रिजल्ट आया है? आपको लगता है कि आप इंतज़ार कर रहे हैं पाँच साल से एक ही बहाली के लिए?
तो नहीं, यहाँ पे मुझे तो नहीं लगता है। क्योंकि देखिए ऐसा ही बिहार SSC जो आपका इंटरमीडिएट एग्ज़ाम हुआ था, उसमें एग्ज़ाम हुआ, पेपर लीक हुआ, कराते कराते आठ साल लग गया इसकी ज्वाइनिंग को लेकर। अब वही सिलसिला जो है बिहार SSC के सेकेंड इंटर स्तरीय एग्ज़ाम को लग रहा है। एक साल से ऊपर हो चुका है इसका फॉर्म भरवाए हुए और एक सीबीटी एग्ज़ाम लेंगे ऐसा बोल के इन लोगों ने नोटिस दिया अगस्त में और उसके बाद फिर सो गए हैं लोग। क्या अपडेट है, क्या नहीं अपडेट है, इनका कोई सुगबुग नहीं लगता है। क्योंकि क्या है, देखिए बीपीएससी एग्ज़ाम कंडक्ट करा रही है टीचर का, वो सब कुछ जितना भी अगर देखा जाए तो हर एक न्यूज़ में आ जाता है, या फिर उनके जो भी अध्यक्ष महोदय हैं वो लोग ट्वीट करवा देते हैं, या फिर जो भी उनके अध्यक्ष महोदय हैं, सचिव महोदय हैं, वो पत्रकार लोगों से बात करते हैं। फेयर एकदम एग्ज़ाम लेने की कोशिश की जाती है वहाँ पे। भले ही पेपर लीक हो जाता है, बिहार है, लेकिन आपको बता दें कि बिहार SSC जो आयोग है इसको ना तो मीडिया से मतलब है, उसी मीडिया को कोई खबर नहीं पड़ती है यहाँ पर, ना तो ये कोई Twitter हैंडल पे आके ट्वीट करके बताते हैं कि इस एग्ज़ाम के क्या प्रक्रिया भी चल रहा है। अब छात्रों से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग आरटीआई करना शुरू कीजिए इस आयोग के लिए, ठीक है। वैसे सरकार को तो बोल रहा हूँ कितने सालों से मैं, है ना, जब से मैं वीडियो बना रहा हूँ तब से बोल रहा हूँ कि इस आयोग पे सीबीआई की जांच बैठाई जाए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। कितना सीट यहाँ से बेचा गया है इसकी जांच भी इस पे पता चले। लेकिन ऐसा होगा नहीं क्योंकि सरकार जिसकी है तो वही तो कमाल कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आरटीआई इसलिए बोल रहा हूँ कि आप लोग आरटीआई के ज़रिए पता कीजिए कितने फॉर्म गिरे हैं, कितने छात्रों ने यहाँ पे फॉर्म एग्ज़ाम दिया, कितने का रिजल्ट सही हुआ। कॉपी जांच कीजिए अपना कि आप लोग जो इसमें कॉपी जांच करवाते हैं आरटीआई से अपना कॉपी मंगवाइए आप लोग, देखिए कि कहीं ना कहीं आप लोग एग्ज़ाम दिया हुआ ऐसा भी होगा कि आप पास होंगे और आपको फेल कर दिया गया होगा। तो ऐसे में मैं आपको बस एक राह दिखा सकता हूँ, ठीक है। और चूँकि इस आयोग से तो आज से नहीं, हम लोग दस साल से पुरानी दुश्मनी है ये आयोग से, कभी भी रिजल्ट टाइम पे दिया नहीं, जिसके चलते बहुत सारे छात्रों का भविष्य खराब किया गया है इस इस आयोग के द्वारा। खैर, यहाँ पे मैं आपको बताने आया हूँ इस वीडियो के माध्यम से कि आप लोग का जो उर्दू अनुवादक का है ना, सहायक उर्दू अनुवादक का फाइनल रिजल्ट दे दिया गया है, जहाँ पर उनतीस जनवरी 2024 से 30 जनवरी 2024 में तीसरे चरण की समीक्षा 13 फरवरी 2024 में हुआ और चतुर्थ चरण समीक्षा 18 अक्टूबर 2024 को कराया गया, जिसका संपन्न हुआ यहाँ पर एग्जाम ये। अब इसका जो है फाइनल रिजल्ट दे दिया गया। अब यहाँ पे बोला गया कि प्रमाण पत्रों की समीक्षा बाकी है, जहाँ पर समय अभ्यर्थी को अपना प्रमाण पत्र जांच करवाना होगा और ये जो है आप लोगों को पदाधिकारी करेंगे। तो प्रमाण पत्रों की जो समीक्षा होगी उसमें सूची मुख्य प्राप्तांक के आधार पर आपका बनाया गया है, चूँकि आपका रिजल्ट जो है आपने जो मेंस एग्जाम दिया उसके आधार पे।
अब उसी के आधार पर आपका मेधा सूची बनेगा और अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों का जन्म तिथि के अनुसार अधिक उम्र वाले अभ्यर्थियों के संयुक्त मेधा सूची ऊपर रखा गया है। इसी प्रकार <clears throat> समान अंक और समान उम्र पर अभ्यर्थी जो होंगे वो अंग्रेजी वर्णमाला से उनको प्रायोरिटी दिया जाएगा। यानी कि अगर आपका टाई ब्रेकर में फंसता है रिजल्ट तो आपका सबसे पहले क्या देखा जाएगा, तो आपका मार्क्स देखा जाएगा। फिर उसके बाद जो है अगर सेम मार्क्स आता है तो फिर आपका डेट ऑफ बर्थ देखा जाएगा। डेट ऑफ बर्थ भी अगर सेम होता है तो आपका अल्फ़ाबेटिकली नेम चेक किया जाएगा ए से जेड तक का, उसके आधार पर आपका मेधा सूची बनेगा। तो ये कैटेगरी वाइज आपका पूरा वैकेंसी का है अपडेट। बारह सौ चौरानवे, एक हज़ार उन्यासी यहाँ पर रिजल्ट हुए हैं। और इन रिजल्ट में आपको बता दें कि कुछ पीएच कैटेगरी के भी छात्र हैं, उनके बारे में जिक्र दिया गया है यहाँ पे, और कुछ अनुसूचित जाति के हैं जो कि अनुपलब्ध है। अब देखिएगा यहाँ पर सीटों की संख्या अगर है तो ये सीटें कुछ खाली रह गई। बारह सौ चौरानवे था तो एक हज़ार उन्यासी ही छात्र सेलेक्ट हो पाए, तो ये सीटें जो है बैकलॉग में जोड़कर जो है अगली वैकेंसीज में दी जाएंगी। बाकी अपना जो है रिजल्ट आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, जो भी छात्र हैं, है ना। कैटेगरी वाइज यहाँ पे आप लोग का रिजल्ट दिया गया है, इस रिजल्ट को आप लोग चेक कर सकते हैं यहाँ से। ओके, अब आते हैं इसके CUT OFF पे दोस्तों। तो CUT OFF का सिनेरियो जो है, यानी कि यूआर कैटेगरी का 200 मार्क्स में 141 गया है, तो काफ़ी हाई CUT OFF जा रहा है। और परीक्षा के पैटर्न में देखिए बदलाव हो रहा है। बिहार SSC जो है यहाँ पे कुछ बदलाव कर रही है। क्या कर रही है, पहले ये आप लोग का एग्ज़ाम होता था ऐसा कोई भी, तो उसमें CUT OFF नहीं बताया जाता था, पहली चीज़। इसमें आप लोगों का क्वेश्चन पेपर भी मिला है, तो क्वेश्चन पेपर भी अब मिलना शुरू हो रहा है धीरे धीरे। ये अच्छी बात है, यहाँ पे पहल ली जा रही है। लेकिन क्या ये सारी पहल जो है बिहार SSC इंटरमीडिएट एग्ज़ाम में होगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे तो सीबीटी एग्ज़ाम होगा, तो क्वेश्चन पेपर तो मिलेगा नहीं, पहली चीज़। CUT OFF की बात कीजिएगा तो वहाँ पे तो नॉर्मलाइजेशन होगा, क्योंकि एक से ज़्यादा शिफ्टों में परीक्षाएं होंगी, तो फिर ये CUT OFF नहीं दे पाएंगे, क्योंकि CUT OFF फिर पॉइंट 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 में चला जाएगा, है ना। तो यहाँ पे देखिएगा तो थोड़ा सा एग्ज़ाम आपका जो है एस एस bihar SSC जो इंटरमीडिएट वाला है, सेकेंड वाला, उसमें इसलिए भी विलंबता हो रही है चीज़ों को देखने को लेकर। तो खैर यहाँ पे आपको बता दें कि जो यूआर कैटेगरी मेल में है एक सौ इकतालीस गया है, वही महिलाओं को एक सौ सैंतीस गया है। अनुसूचित जाति पुरुष और महिलाओं का दोनों का तिहत्तर है, और ओबीसी में यहाँ पर एक सौ अड़तीस गया है। फिर ओबीसी महिला का एक सौ चौंतीस है, और हाँ सॉरी ईबीसी है ना, और ओबीसी में यहाँ पे एक सौ इकतीस और पिछड़ा वर्ग महिला का एक सौ इक्कीस गया है।
तो यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करने चीज़ें हैं। देखिए, जो आपका अत्यंत पिछड़ा वर्ग है उसका 138 गया है, दिया है, यानी कि ये बात ईबीसी का हो रहा है। और पिछड़ा वर्ग जो है, पिछड़ा वर्ग जो है इनका 131 गया है। तो ये शायद लगता है कुछ मिसप्रिंट है यहाँ पर, है ना। आयोग को इसके ऊपर ध्यान देना चाहिए, गलतियाँ हुई हैं इनसे यहाँ पे, या हो सकता है कि यही कट ऑफ गया हो, पर मेरे अनुसार ये शायद मुझे लगता है कि ये गलत है, है ना। ये ओबीसी का CUT OFF हो सकता है और ये ईबीसी का CUT OFF हो सकता है, ये ओबीसी फीमेल का CUT OFF हो सकता है और यहाँ पर ये ईबीसी फीमेल का CUT OFF हो सकता है, है ना। ये लिख दिया गया है यहाँ पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग, इसको अत्यंत पिछड़ा वर्ग होना था, यानी कि ईबीसी इसको होना था, है ना। तो ये कुछ गलत है यहाँ पर, इस पर आप लोग को फोकस करना होगा। आप लोग आयोग में इसका कंप्लेन भी कर सकते हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। बाकी ये सारा CUT OFF सिनेरियो दिया गया, आप लोग चेक कर लीजिएगा। और ये त्रुटि है शायद, मुझे लगता है यहाँ पर कुछ ना कुछ रिजल्ट का, जहाँ पर आप लोग का ओबीसी ईबीसी का CUT OFF गलत दिया गया है, हो सकता है। और यहाँ पर जो है महिला जो है पिछड़ा वर्ग के 133 गया है, ईडब्ल्यूएस का 136 गया है। तो ये भी कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है यहाँ पे, ठीक है। तो आई थिंक मुझे लगता है यहाँ पे इनको चेक करना चाहिए इस रिजल्ट CUT OFF को लेकर। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में तो इतना ही है, लेकिन अगले वीडियो के अपडेट के साथ आपको बताएंगे कि अगली वैकेंसीज का अपडेट इनका कब तक आएगा। और बिहार SSC जो इंटरमीडिएट एग्ज़ाम है, है ना, उसका एग्ज़ामिनेशन की अगर बात कर ले आप लोग यहाँ पे एग्ज़ाम कब होगा, तो अब ये एग्ज़ाम जो है आपका नेक्स्ट ईयर 2025 में संभावित है। अगर इलेक्शन से पहले पीटी और मेंस ले लिया गया तो इनकी ज्वाइनिंग होगी, नहीं तो ये बहाली आप लोग जो है और दो साल तीन साल के लिए डिले मानेंगे। फिर अगर आप बिहार SSC सीजीएल की बात करते हैं तो वहाँ पे अभी तक जो है बहुत सारे ऐसे विभाग से ना रोस्टर क्लियरेंस नहीं है, तो उस बहाली की प्रक्रिया को आने में भी अभी कम से कम जो है एक साल लगेगा। तो मान के चलिए 2025 में अगर देखा जाए तो लास्ट में जब इलेक्शन का टाइम हुआ अक्टूबर नवंबर, उस समय दौरान जो है इसको देखने को मिल सकता है। तो ये संभावित है, अभी किसी के पास एग्जैक्ट डेटा नहीं है इसका कि कितनी वैकेंसीज मिल पाई हैं कितनी नहीं, तो ये संभावित है। तो मुझे लगता है कि इलेक्शन के टाइम पे ही इस बहाली को सी जी एल फोर को निकाला जा सकता है। आपकी क्या राय है, आप इस पर कमेंट कीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन CUT OFF पे सवाल उठा है तो CUT OFF एक बार आयोग जरूर चेक करें। जय हिंद।